अगर आप मीठा खाने के शौकीन हैं और आप कुछ हेल्दी ट्राई करना चाहते हैं तो आज हम बनाने वाले हैं बिना चीनी, बिना गुड़ के बहुत ही ज़्यादा हेल्दी मिठाई। तो आज हम बनाएँगे khajur and dry fruit roll. Trust में ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनते हैं, बहुत ही आसान है इनको बनाना और बहुत ही ज़्यादा हेल्दी होते हैं। तो विंटर स्पेशल रेसिपी है ये, तो इसे ज़रूर ट्राई करिएगा। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं आज के हमारे dates and dry fruits roll की रेसिपी को। तो इसके लिए मैंने यहाँ पे कुछ ड्राई फ्रूट्स लिए हैं, जिसमें मैंने काजू, बादाम और अखरोट और थोड़ी सी किशमिश ली है। तो यहाँ पे मैंने इन सभी को रफली चॉप कर लिया है। आप अपनी पसंद के कोई भी ड्राई फ्रूट्स यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। थोड़े से हमने पिस्ता लिए हैं, तो ये रोस्टेड वाले पिस्ता हैं, तो इनको मैंने साइड में रखा है। दो चम्मच हम यहाँ पे ये तिल लेंगे, जो वाइट वाले तिल हैं मैंने वो लिए हैं। और एक चम्मच मैंने यहाँ पे पॉपी सीड और एक चम्मच पिस्ता को एकदम रफली चॉप करके यूज़ किया है। तो इन दोनों को हमें एक साथ यूज़ करना है, तो इसलिए मैंने यहाँ पे इनको मिक्स करके रखा है। और इसी के साथ अब हम लेंगे खजूर। तो मैंने यहाँ पे एक कप खजूर लिए हैं, तो इनके मैंने सीड्स हटा दिए हैं और उनको थोड़ा सा ऐसे चॉप कर लिया है, क्योंकि हमें इनको ग्राइंड करना है। तो अभी हम क्या करेंगे कि हम एक मिक्सर जार लेंगे और उसमें जो हमने खजूर लिए हैं ना, इसको हम डाल देंगे और इसको हम एकदम अच्छे से ग्राइंड कर लेते हैं। तो इसका ढक्कन लगा के हमें इसको एकदम स्मूथ सा ग्राइंड कर लेना है। तो ये देखिए खजूर को हमने अच्छे से ग्राइंड कर लिया है। अगर इसके थोड़े से चंक्स रह जाएँ तो कोई प्रॉब्लम नहीं, बस हमें इसको थोड़ा सा ऐसे ग्राइंड कर लेना है। और अब हम गैस के ऊपर रखेंगे एक पैन और जो चीज़ें हमें ड्राई रोस्ट करनी है पहले हम वो रोस्ट कर लेंगे। तो यहाँ पे मैंने जो तिल लिए थे अब हम इनको ड्राई रोस्ट कर लेंगे। तो तिल को हम कुछ सेकंड्स के लिए यहाँ पे ऐसे ड्राई रोस्ट करेंगे। और यहाँ पे देखिए तिल हमारे अच्छे से रोस्ट हो चुके हैं, तो इनको अब हम क्या करेंगे कि निकाल लेंगे। और फिर हमने जो पॉपी सीड और पिस्ता लिया था ना, उसको भी हम कुछ सेकंड्स ऐसे ही रोस्ट करेंगे। तो इन सारी चीज़ों को हमें ड्राई रोस्ट करना है। तो इनको भी हम कुछ सेकंड्स के लिए रोस्ट कर लेते हैं। तो पिस्ता और पॉपी सीड्स भी हमारे रोस्ट हो चुके हैं। और जो हमने पिस्ता लिया था ना, थोड़ा सा पीसेस में कट करके जो साइड में रखा था, ऐसे तो ये रोस्टेड पिस्ता है, बट कुछ सेकंड्स हम इसको भी थोड़ा सा फ्राई कर लेंगे। तो पिस्ता भी हमने यहाँ पे फ्राई कर लिया है। और अब हम ऐड करेंगे पैन में एक चम्मच घी। तो हमने जो काजू, बादाम, अखरोट और किशमिश ली थी ना, वो सारी चीज़ें हमें घी में रोस्ट करनी है। तो यहाँ पे देखिए घी के हल्का सा मेल्ट होते ही हमने जो सारी चीज़ों को ना एक साथ इसमें ऐड कर दिया है। और अब इनको हमें एकदम लो फ्लेम पे दो से तीन मिनट तक एकदम क्रंची होने तक हमें यहाँ पे इनको फ्राई कर लेना है। तो यहाँ पे आप अपनी पसंद के कोई भी ड्राई फ्रूट्स इसमें यूज़ कर सकते हैं। जो सीड्स आते हैं, पम्पकिन सीड्स, सनफ्लावर सीड, आप वो भी यहाँ पे ले सकते हैं। तो जो भी ड्राई फ्रूट आपको पसंद हो आप यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए ये ड्राई फ्रूट हमारे अच्छे से फ्राई हो चुके हैं, तो इनको मैंने निकाल लिया है। और फिर से हम एक चम्मच घी डालेंगे पैन में। और जो हमने खजूर अपना पीस के तैयार किया था ना, जिसका पेस्ट बनाया है खजूर का, वो हम यहाँ पे डाल देंगे।
और इसको भी हम थोड़ा सा कुक करेंगे। तो यहाँ पे हम इसको कंटिन्यूस इस तरह से चलाते हुए हमें यहाँ पे इसको कुक करना है। तो गैस का फ्लेम हम एकदम लो ही रखेंगे इसको कुक करते टाइम और इसको कुक होने में बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। दो से तीन मिनट बाद आप देखेंगे कि ये जो खजूर का पेस्ट है ना, ये थोड़ा सा सॉफ्ट सा हो गया है। तो यहाँ पे अभी हमें इसको इसी तरह से कंटिन्यूस कुक करते जाएँगे। तो इसको हमने तीन से चार मिनट एकदम लो फ्लेम पे ऐसे कुक कर लिया है। तो अभी ये काफ़ी सॉफ्ट था, अभी इसकी सॉफ्टनेस थोड़ी सी ख़त्म हो चुकी है। तो अभी हम क्या करेंगे कि जो हमने अपने ड्राई फ्रूट्स रोस्ट करके रखे हैं ना, वो हम इस स्टेज में इसमें ऐड कर देंगे। इसी के साथ हम इसमें पिस्ता भी डाल देंगे और जो हमने अपने तिल रखे थे ना रोस्ट करके, वो भी हम इसी में डाल देंगे। और इन सारी चीज़ों को अब हमें अच्छे से यहाँ पे मिक्स करना है। तो यहाँ पे आप चाहें तो इलायची का पाउडर भी डाल सकते हैं इसमें एक फ्लेवर के लिए, या फिर जो जायफल आता है ना उसका भी थोड़ा सा पाउडर डाल सकते हैं, बट मैंने यहाँ पे इलायची और जायफल का पाउडर यूज़ नहीं किया है। इन सारी चीज़ों को अब हमें यहाँ पे अच्छे से मिक्स करना है। तो यहाँ पे हमें इसको तब तक मिक्स करना है कि सारी चीज़ें ना खजूर और जो ड्राई फ्रूट्स हैं ना अच्छे से एक साथ कंबाइन नहीं हो जाते। तो यहाँ पे तब तक हम इनको मिक्स करते जाएंगे इसी तरह से। और कंटिन्यूस यहाँ पे हमें गैस का फ्लेम लो ही रखना है। तो अभी आप देखेंगे सारी चीज़ें काफ़ी बिखरी बिखरी थी, बट अभी आप देख सकते हैं कि अच्छे से एक साथ इकट्ठी हो गई है, अच्छे से कंबाइंड हो चुका है। तो अभी हम गैस का फ्लेम करेंगे ऑफ और इस मिक्सचर को ना अब हम निकाल लेते हैं एक प्लेट में और इसको हल्का सा ठंडा हो जाने देते हैं। फिर हम इसके रोल बना के तैयार करेंगे। तो थोड़ा सा हम इसको ठंडा हो जाने देते हैं। तो ये देखिए, ये जो खजूर और ड्राई फ्रूट का मिक्सचर है ना, ये हल्का सा ठंडा हो चुका है। पूरा ठंडा नहीं हुआ है, ये हल्का सा अभी गर्म है ये। तो इसी टाइम पे अब हम क्या करेंगे ना कि इसके हमें रोल बना के तैयार करना है। तो पहले हम यहाँ पे ना इसको हाथ से अच्छे से मिक्स करना है हमें। तो हम यहाँ पे इसको अच्छे से प्रेस करते हुए यहाँ पे इसको हम इस तरह से मिक्स करते जाएंगे। आप चाहें तो इस स्टेज में हाथ में थोड़ा सा घी लगा सकते हैं। अगर ये हाथ में अगर स्टिक हो रहा है तो आप हाथ में थोड़ा सा घी लगा लीजिए। तो हमने यहाँ पे इसको अच्छे से मिक्स कर लिया है। तो अभी हम क्या करेंगे कि मैंने एक बटर पेपर लिया है और जो हमने पॉपी सीड और जो पिस्ता रखा था ना ड्राई रोस्ट करके, वो बटर पेपर में हम इस तरह से फैला देंगे। और हमने अपना जो रोल बना के तैयार किया है ना, वो हम यहाँ पे इसमें अच्छे से इस तरह से रोल करेंगे ताकि जो पॉपी सीड और जो पिस्ता है ना वो अच्छे से हमारे रोल में स्टिक हो जाए। तो यहाँ पे हमें इसको अच्छे से चारों साइड से अच्छे से कवर कर देना है पॉपी सीड और पिस्ता से। तो इसको हम अच्छे से ऐसे घुमाते हुए, रोल करते हुए हमने सारी दोनों चीज़ों को अच्छे से इसमें रोल करके कवर कर लिया है। आप देख सकते हैं पॉपी सीड्स और जो पिस्ता था ना अच्छे से हमारे रोल में स्टिक हो चुका है। तो अभी हमें क्या करना है कि जो बटर पेपर है ना, इसको हम ना ऐसे रोल करते हुए अपने रोल को ना बटर पेपर में ऐसे कवर कर लेंगे।
तो यहाँ पे हमें इसका एक टाइटली रो, रोल बना के तैयार करना है। साइड्स को भी हम इसके इस तरह से दबा देंगे। और अभी हम क्या करेंगे कि हम इसको एक घंटे के लिए रखेंगे फ्रिज में सेट होने के लिए। उसके बाद हम इसके पीसेस कट करके तैयार करेंगे। तो मैंने यहाँ पे इसको एक घंटे के लिए फ्रिज में हम रख देते हैं। तो ये देखिए एक घंटा हो चुका है इसको फ्रिज में रखे हुए। तो अब हम अपना ये रोल निकाल लेते हैं और आप देख सकते हैं कि रोल हमारा एकदम अच्छे से सेट हो चुका है। अब ये पहले ये थोड़ा सा सॉफ्ट था अभी, लेकिन अच्छे से सेट हो चुका है। तो अभी हम इसको पीसेस में कट कर लेंगे। तो इसको कट करने के लिए हम यहाँ पे एक शार्प नाइफ़ का यूज़ करेंगे। तो यहाँ पे पीसेस आप अपने अकॉर्डिंग जितने आपको थिक या पतले चाहिए आप उतने कट सक कर सकते हैं, बट मैं यहाँ पे इसको मीडियम थिकनेस के पीसेस में कट कर रही हूँ। और आप देख सकते हैं कि रोल हमारे पीसेस ना जो बहुत ही आसानी से कट हो जा रहे हैं। तो ये हमारी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी वाली शुगर फ्री वाली मिठाई बनके तैयार है। तो इन सर्दियों में इस ड्राई फ्रूट खजूर की रोल पी रोल की रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिए। आप इसका टेक्सचर देख सकते हैं, बहुत ही ज़्यादा टेम्पटिंग दिख रही है ये खाने में, तो ये बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार बनती है। और आपने देखा इसको बनाना बहुत ही आसान है। तो एक बार इसे ट्राई करें और फिर मुझे बताएं कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। अगर अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें एंड चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।